नमस्कार दोस्तों, स्टेट वाइज सोलर और Renewable Energy Policies के सीरीज में आज जो आ, हमारा टॉपिक है वो है Karnataka Renewable Energy Policy 2022 के ऊपर है। इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। और इस पॉलिसीज़ में डिस्कस करने से पहले हम यहाँ के जो Renewable Energy का जो स्टेटस है Karnataka के बारे में, उसके बारे में समझने की कोशिश करते हैं। और इसका एक पर्टिकुलर रीज़न है जो मैंने ये जो जो आज जो उसकी जो Renewable Energy का जो स्टेटस के बारे में डिस्कस करने का एक रीज़न है। अगर हम Karnataka की टोटल पोटेंशियल की बात करें, ये जो है एज पर जो mnre और जो Karnataka का जो डेटा है उसके हिसाब से लिया है, तो टोटल जो पोटेंशियल वहाँ पर भी एस्टिमेटेड है that is around 155 gigawatt के आसपास है। One one lakh fifty five fifty five thousand seventy four megawatt है, मतलब अराउंड 155 गीगावाट के आसपास है, जिसमें कि टोटल जो कैपेसिटी इंस्टॉल हो गई है, अगर हम RE की बात करें, और RE में इसमें एक लार्ज हाइड्रो नहीं लिया गया है, और तो, तो टोटल जो इंस्टॉल कैपेसिटी है sixteen thousand two hundred twelve capacity है, अराउंड 16.2 गीगावाट है। और अगर RE कैपेसिटी को ब्रेक करते हैं तो जो सोलर की कैपेसिटी है अराउंड 7,771 मेगावाट है, विंड की कैपेसिटी 5,257 मेगावाट है, स्मॉल हाइड्रो 1280 मेगावाट है, और बायो जो है 1902 मेगावाट है। और अगर इसको हम लोग कंबाइन करते हैं तो जो जो कि sixteen thousand twelve two hundred twelve हो जाता है। और इसमें इसका India की अगर टोटल जो इंस्टॉल कैपेसिटी की बात करें इस particular solar, wind, small hydro and bio, तो इसमें नंबर वन पोजीशन पर Karnataka आता है। अगर आप सोलर पे आप सोलर का अगर डेटा देखिए तो अराउंड 57,000 मेगावाट के आसपास कैपेसिटी इंस्टॉल है, जिसमें कि सोलर जो है Karnataka में केवल सात हज़ार सात सौ है, और विंड जो है अराउंड 40,000 मेगावाट के आसपास है, जिसमें Karnataka में अकेले 5,257 है, और स्मॉल हाइड्रो 5,000 मेगावाट के आसपास है। आप देख सकते हैं 1280 के मेगावाट के आसपास Karnataka में ही है। और बायो जो है बेसिकली टेन थाउजेंड मेगावाट के आसपास है, तो आप देख सकते हैं 1900, मतलब बेसिकली अगर 2000 भी मानते हैं, 2000 मानते हैं, तो वन फिफ्थ कैपेसिटी यहाँ पर है। तो ओवरऑल जो टोटल कैपेसिटी है Renewable Energy की अगर हम लोग बात करें, लार्ज हाइड्रो नहीं, तो इसमें नंबर वन पे Karnataka ही है। और जो ये पॉलिसी की जो जिसके बारे में आज डिस्कस करना है, तो क्या इससे पहले भी पॉलिसी आई है? तो यस, दो पॉलिसी आई थी। तो solar policy for the period 2011-2016, और दूसरी जो आई थी Karnataka सोलर पॉलिसी 2014-21। तो आप देख सकते हैं Karnataka कितना प्रोग्रेसिव स्टेट रहा है Renewable Energy के मामले में, खासकर सोलर के मामले में अगर बोला जाए कि 2011 में ही उसने पॉलिसी इशू की थी। और एक यूनिक फीचर्स मैं बताना चाहूँगा Karnataka को लेकर के कि यहाँ पर जो है one of the largest solar park in the world एक है, जिसको कि शक्ति स्थला के नाम से जानते हैं। टू थाउजेंड मेगावाट की कैपेसिटी वहाँ पर, जो पावागाडा वहाँ पर एक लोकेशन है, जिसको पहले 2000 मेगावाट पावागाडा सोलर पार्क के नाम से भी जाना जाता था, उसका नाम चेंज करके शक्ति स्थला कर दिया गया। तो 2000 मेगावाट की कैपेसिटी है एट ए सिंगल लोकेशन। अगर इंडिया में हम लोग बात करें तो इंडिया में भादला सोलर पार्क जो है, इससे जस्ट एक बड़ा है, 2250 मेगावाट की कैपेसिटी है। लेकिन भादला में कम एक पार्क नहीं है, चार पार्क है, Bhadla one, Bhadla two, Bhadla three and Bhadla four. उन सब चारों पार्क को मिला करके 2250 मेगावाट कैपेसिटी होती है। और ये जो है एक सिंगल पार्क ही 2000 मेगावाट का है। तो अगर हम लोग सिंगल पार्क वाइज अगर हम लोग देखें तो ये इंडिया का सबसे लार्जेस्ट पार्क है। लेकिन सिंगल लोकेशन वाइज भी देखें तो इंडिया के सेकंड लार्जेस्ट पार्क अगर आता है, अगर भादला के बाद ये सेकंड नंबर पे आता है, तो एक बहुत ही बड़ा और सक्सेसफुल पार्क है ये, क्योंकि यहाँ पर टोटल सारी कैपेसिटी लग गई है। तो ये एक्चुअली मेरा पर्पज पॉलिसीज़ के साथ साथ बताने का मतलब ये है कि स्टेट कितना प्रोग्रेसिव है, स्टेट का जो प्रोग्रेसिव अगर हम लोग उसको मेजर करते हैं तो वहाँ पर कितनी कैपेसिटी लगी है और क्या लगने वाली है, उससे भी एक आइडिया लग जाता है कि, कि स्टेट की पॉलिसीज कितना है और वहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन है, जो भी जो एजेंसीज हैं कितना फ्रेंडली है रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर के। अब हम बात करते हैं पॉलिसीज़ के ऊपर कि पॉलिसीज़ में क्या है। तो ये जो पॉलिसी था बेसिकली अप्रैल 2022 में नोटिफाइड हुआ था और जो इसका पीरियड रखा गया है पाँच साल के लिए रखा गया है, लेकिन उसमें कंडीशन ये भी रखा है कि नई पॉलिसी नहीं आएगी तो ये पॉलिसी जो है इन फोर्स में रहेगी जब तक कि नई पॉलिसी नहीं आती है। तो पाँच साल तो है ही, उसके बाद अगर पॉलिसी जब तक कोई नहीं आएगी तब तक ये रहेगा ही। Applicability, तो चूँकि Renewable Energy Policies की बात हो रही है, स्पेसिफिक सोलर की नहीं है, तो तो applicability से मतलब यहाँ पर है कि टेक्नोलॉजी वाइज और कंपनी और इंडिविजुअल वाइज किसको कौन से अप्लीकेबल होगा। तो टेक्नोलॉजी वाइज बात करें तो जितने सोलर, जितने Renewable Energy की टेक्नोलॉजी है, जैसे कि solar, wind, solar wind hybrid, energy storage, mini and small hydro, biomass, co generation, waste to energy, सारे Projects को इसमें कवर किया गया है। उसके बाद आर एन डी Projects को भी कवर किया गया है अगर Renewable Energy से रिलेटेड अगर है तो। इसके अलावा जो है इंडिविजुअल, कंपनी, बॉडी कॉर्पोरेट और association, society, body of individuals, ये सब भी अप्लीकेबल है। इसके बहुत सारे रीजन्स हैं, जैसे इंडिविजुअल्स कैसे इससे इसका एडवांटेज ले सकता है। तो जो हम रूफ टॉप की बात करते हैं तो रूफ टॉप बंदा इंडिविजुअल भी लगाता है, या कोई अगर बड़ी कंपनी भी अगर है इंडिविजुअल बेसिस पे तो वो भी कर सकता है। कॉरपोरेशन की बात करते हैं तो आजकल फार्मर स्कीम चली रही है, कुसुम स्कीम है। तो ये सब applicability की बात है कि लोग कैसे अप्लीकेबल हैं। अब बात करते हैं इस पॉलिसी के ऑब्जेक्टिव की। तो एक्चुअली कोई भी गवर्नमेंट अगर पॉलिसी निकालती है तो पॉलिसी निकालने के पर्पज़ यही रहता है कि एक <clears throat> लॉन्ग टर्म क्लियर विजिबिलिटी मिले। वो विजिबिलिटी किसको देना चाहते हैं? पब्लिक को देना चाहते हैं। जो इन्वेस्टर्स जो हैं वहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनको विजिबिलिटी देना चाहते हैं।
मतलब ये है कि कोई भी इन्वेस्टर अगर किसी स्टेट्स में इन्वेस्ट करना चाहता है, मतलब हम अगर Renewable Energy की बात करें तो क्या इंसेंटिव मिल सकता है, क्या गवर्नमेंट्स का व्यू है। ऐसा तो नहीं कि अभी अभी हम Projects लगा दें उसके बाद एक साल बाद कुछ ऐसी चीज़ें इंपोज कर दें कि फिर हमारे लिए बेनिफिशियल ना हो, क्योंकि जो भी Projects लगते हैं, अगर हम सोलर की बात करें तो सोलर प्रोजेक्ट की लाइफ ट्वेंटी फाइव ईयर्स है, विंड का भी हम ट्वेंटी फाइव ईयर्स बोलते हैं, स्मॉल हाइड्रो हाइड्रो की हम लोग बात करें तो थर्टी फाइव फोर्टी ईयर्स की बात करते हैं। तो ये सब सारे प्रोजेक्ट जो हैं बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए होते हैं। तो जो भी फाइनेंशियल कैलकुलेशन या जो भी प्रोजेक्ट लगता है लॉन्ग टर्म विजिबिलिटी को लेकर के लगाया जाता है। अगर कुछ पॉलिसी चेंजेस से अगर उनके ऊपर फ़र्क पड़ेगा, अफेक्ट पड़ेगा, तो वो वो उनके पूरे प्रोजेक्ट की वाइबिलिटी को अफेक्ट डालता है। इसीलिए जो भी पॉलिसी लाई जाती है तो एक इन्वेस्टर को एक दिखाया जाता है कि देखिए ये विजिबिलिटी है, मतलब हम ये करने जा रहे हैं और आप हमारे यहाँ ये इन्वेस्टमेंट करेंगे या प्रोजेक्ट लगाएंगे तो ये एडवांटेज मिलेगा। और ये एडवांटेज कितने साल के लिए, आप आठ साल के लिए है, दस साल के लिए, ट्वेंटी फाइव ईयर्स के लिए है, एक क्लियर कट विजिबिलिटी होती है। तो कोई भी पॉलिसी लाई जाती है तो एक विजिबिलिटी प्रोवाइड करना होता है कि गवर्नमेंट क्या सोचती है, इस पॉलिसीज़ के तहत कितना अचीव करना चाहती है, गवर्नमेंट क्या इंसेंटिव देना चाह रही है, क्या फैसिलिटेट करना चाह रही है। तो ये कोई भी पॉलिसी लाने का पर्पज़ यही होता है। तो अगर हम ऑब्जेक्टिव की बात करें तो इस ऑब्जेक्टिव जो पॉलिसीज़ के तहत गवर्नमेंट क्या अचीव करना चाहती है, क्या ऑब्जेक्टिव है, तो अभी हमने देख ही लिया कि टोटल जो कैपेसिटी Renewable Energy India में नंबर वन है Karnataka. इस पॉलिसी के तहत जो है गवर्नमेंट दस हज़ार मेगावाट का एडिशनल Renewable Energy कैपेसिटी वहाँ पर इंस्टॉल करना चाहती है, including solar, wind, small hydro, biomass, ये सब की बात करें, सबको मिला करके तो टोटल दस हज़ार मेगावाट, टेन गीगावाट की बात की है एडिशनल Renewable Energy की, जिसमें कि स्पेसिफिकली मेंशन किया गया कि वन गीगावाट का Rooftop भी हो सकता है, मतलब दस हज़ार मेगावाट में एक हज़ार मेगावाट आपका Rooftop का सिस्टम रहेगा। Attract investment in the RE sector, RPO target achieve करना है, जो रेगुलेटर है टाइम टू टाइम आरपीओ अगर निकालता है एज पर एमओपी गाइडलाइंस तो उसको अचीव करना है। Renewable Energy के पार्क डेवलप करना है। ऑलरेडी मैंने एग्जांपल दे ही दिया कि सोलर पार्क जो है दो हज़ार मेगावाट का India का सबसे लार्जेस्ट सोलर पार्क है। Develop ecosystem for distributed generation, distribution generation का बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर आप देखेंगे इसके एडवांटेज तो देखेंगे सबसे बड़ा एडवांटेज एक तो ये होता है कि इसमें transmission distribution licence, transmission distribution जो लॉसेस होते हैं वो काफ़ी कम हो जाते हैं। अगर आप एक मेगावाट का प्रोजेक्ट यहाँ लगाते हैं, आप अगर सिंगल लोकेशन पर कोई बड़ा प्रोजेक्ट लगाते हैं फिर वहाँ से ट्रांसमिट करके दूसरी जगह ले जाते हैं, तो लोड सेंटर अगर वहाँ पर नहीं है तो ऑब्वियसली अगर व्हील करेंगे, ट्रांसमिट करेंगे तो लॉसेस आते हैं। तो डिस्ट्रीब्यूशन का एक बहुत बड़ा एक एडवांटेज ये भी है कि ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस कम हो जाता है। तो गवर्नमेंट का एक मेन पर्पज़ ये होता है कि डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोजेक्ट भी उसको इंकरेज किया जाए। और जो डिस्ट्रीब्यूशन जनरेशन की बात की गई है वो थ्रू Solarization of agriculture feeder, pumps, rooftop भी हम बोल सकते हैं कि वो भी डिस्ट्रीब्यूशन कैटेगरी में आता है। प्रमोट एनर्जी स्टोरेज, आजकल जितनी भी पॉलिसीज़ को अगर आप देखेंगे रिसेंटली आ रहा है तो उसमें एनर्जी स्टोरेज की स्पेसिफिकली बात की जा रही है। उसका रीज़न ये है कि जो Renewable Energy है, खासकर सोलर और विंड, एक्चुअली इंटरमिटेंट है, तो इस इंटरमिटेंसी को दूर करने के लिए स्टोरेज की बात की जा रही है। Promote wind solar hybrid projects, ये भी आप देखेंगे विंड Solar हाइब्रिड पर भी काफ़ी जोर दिया जा रहा है। उसका रीज़न ये है कि विंड और सोलर अगर आप देखेंगे तो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट नेचर में होते हैं। सोलर तो पूरा दिन में रहता ही रहता है, उसके बाद रात को रहता नहीं है। अगर विंड का प्रोफाइल देखेंगे तो विंड जनरली शाम के समय ज़्यादा रहता है और रात को ज़्यादा रहता है, तो इसलिए सोलर और विंड एक कॉम्प्लीमेंट है। तो इसलिए Solar-Wind Hybrid की आजकल बात की जा रही है कि जहाँ पर भी अगर वाइबल हैं तो आप Solar-Wind Hybrid projects लगाए जाए। फ्लोटिंग सोलर भी आजकल देखिएगा बहुत ज़्यादा फ्लोटिंग सोलर पर भी जोर दिया जा रहा है, उसके बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। और फ्लोटिंग सोलर पर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, तो आप मेरे चैनल पर जाकर के फ्लोटिंग सोलर का देख सकते हैं। इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि लैंड न्यूट्रल है और इसमें जो प्रोडक्शन है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन है, ज़्यादा होता है, कॉस्ट कंपेरेटिवली ज़्यादा है, थोड़ा सा चैलेंजेज हैं, बट अगर एक्सप्लोर किया जाए तो फ्लोटिंग सोलर में काफ़ी पोटेंशियल है और इंडिया के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। और other renewable energy, solar wind के अलावा अदर Renewable Energy जैसे कि मैंने बताया बायोमास, स्मॉल हाइड्रो, इनको भी प्रमोट करने की बात की गई है। हम बात करते हैं फोकस market. इन्होंने एक पैरामीटर डिफाइन किया गया, फोकस market एक्चुअली है क्या चीज़, किस पर फोकस करना चाहते हैं। तो आप देखेंगे थोड़ा सा एक्चुअली मैंने डायरेक्ट वहीं से लिया हुआ है, तो इसलिए काफ़ी लाइट दिख रहा है। मैं आपको बता देता हूँ, to advance the development of renewable energy markets and to stimulate the sustainable economic growth through green investment in the state. This policy focuses, uh, focus on development of key markets in the state of Karnataka is listed below. तो फोकस market में बिल्कुल डिफाइन किया है कि हम किस पर फोकस करना चाहते हैं। तो market वन को डिफाइन किया Green Energy Corridor, market two है Renewable Energy Park, market three है Solar Energy Projects, market four Wind Energy Projects, market five Solar-Wind Hybrid projects, market five energy storage, market seven biomass project, market eight co generation project, market nine waste to energy projects, market ten mini and small hydro projects, market eleven new initiatives, pilot projects and R and D. तो ये बेसिकली दस फोकस, ग्यारह फोकस एरिया को आइडेंटिफाई किया गया है, जिसको कि पॉलिसी इस पर फोकस कर रही है और गवर्नमेंट क्या उसमें इंसेंटिव दे रही है, क्या इनिशिएटिव ले, ले रही है, क्या हेल्प करेगी। अब उसके बारे में हम आगे डिटेल में डिस्कस करने को, डिस्कस करेंगे। तो हम बात करते हैं policy measures की। तो इस, इस जो पॉलिसी इंप्लीमेंट की उसमें क्या measures लिया गया है प्रमोट करने के लिए Renewable Energy का। तो हम ग्रीन सेल, एनर्जी सेल की बात करते हैं। तो एनर्जी सेल में इसने ये बताया कि जो भी Renewable Energy के Projects स्टेट्स में लगेंगे तो उससे जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी, वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी तो उसका कंज्यूमर कौन होगा या आप किसको बेच सकते हैं। तो जो एनर्जी जनरेट होगी वो डिस्कॉम्स कर सक, ले सकता है, ओपन एक्सेस के थ्रू, या तो कैप्टिव हो सकता है या तो थर्ड पार्टी हो सकता है, उसको आप दे सकते हैं। और ये जो एनर्जी सेल है, ऐसा नहीं कि आप केवल स्टेट्स में ही लिमिटेड है कि आप स्टेट्स की ओपन एक्सेस कंज्यूमर को दे सकते हैं, डिस्कॉम को सकते हैं, आप आउटसाइड ऑफ स्टेट्स भी दे सकते हैं, मतलब आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करके बाहर भी भेज सकते हैं।
और इस पर काफ़ी जोर भी दिया जा रहा है। आजकल देख रहे हैं ISTS category, inter state transmission, मतलब एक स्टेट्स में प्रोजेक्ट जो रिच स्टेट्स हैं, Solar-Wind रिच स्टेट्स है, जैसे Karnataka भी आता है, राजस्थान है, गुजरात है, तो ऐसी पॉलिसीज लाई जा रही है कि एक स्टेट्स जहाँ पर विंड या सोलर नहीं है वहाँ, और जहाँ पर विंड और सोलर ज़्यादा है वहाँ से जनरेट करके जहाँ पर डेफिशिएंसी है, डेफिसिट है, उनको वहाँ पर ट्रांसमिट किया जाए। तो ये Karnataka भी इसके लिए बोल रहा है कि ठीक है, आप हमारे यहाँ स्टेट्स में प्रोजेक्ट लगा सकते हैं और आप बाहर भी भेज सकते हैं। लैंड, लैंड के लिए बोला गया कि ठीक है, लैंड हम फैसिलिटेट करेंगे, लेकिन जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, जो प्रोजेक्ट लगाएगा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो लैंड का अरेंजमेंट कैसे करे। और इसमें बोला गया अगर प्रोजेक्ट अगर अप्रूव्ड हो जाता है तो जो डीम्ड कन्वर्जन, जैसे एग्रीकल्चर टू नॉन एग्रीकल्चर जो कन्वर्जन की बात की जाती है, तो अगर प्राइवेट लैंड है तो उसमें ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन अगर गवर्नमेंट लैंड भी है तो अगर प्रोजेक्ट अप्रूव्ड हो जाता है तो it may be treated as a deemed conversion. Connectivity की कोई भी अगर Projects लगाते हैं, कोई भी RE का प्रोजेक्ट है, सोलर हो, विंड हो, स्मॉल हाइड्रो हो, उसमें कनेक्टिविटी चाहिए, मतलब पावर वहाँ से इवैक्यूएट करने के लिए कनेक्टिविटी चाहिए होता है। तो आप जो कनेक्टिविटी की जो इसमें बात की गई है, तो या तो स्टेट ट्रांसमिशन नेटवर्क आप यूज़ कर सकते हैं, यूटिलिटीज़ के यूज़ करेंगे कनेक्टिविटी के लिए, जो भी नियरेस्ट सब स्टेशन है, सी टी यू का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बाहर आपको पावर मतलब आउटसाइड ऑफ स्टेट अगर सप्लाई करना है तो आप मेन ऐसे साइट्स को आइडेंटिफाई करिए तो जो सो that कि वो सी टी यू से कनेक्टेड हो, मतलब सीधे वहाँ पर हम बाहर को भेज सकें। और अगर नहीं है तो हो सकता है जो नियरेस्ट अगर जो भी एस टी यू के नेटवर्क हैं उनसे कनेक्ट करके सी टी यू में कनेक्ट किया जा सकता है। तो ये पॉलिसी में बात की गई है, इसमें सारा फैसिलिटेट करने की बात की गई है। और आप एस टी यू का देख सकते हैं कि जो भी उसमें एक मैंडेट दिया गया कि जो के पी टी सी एल है, जो Karnataka power transmission corporation limited है, अगर आप वहाँ पर अप्लाई करते हैं तो जो भी क्लियरेंसेस अप्रूवल आपको विद इन लिमिटेड टाइम में आपको देना पड़ेगा। तो सिक्सटीन डेज़ का टाइम दिया गया। और डिस्कॉम के लिए अगर आप डिस्कॉम के नेटवर्क में कनेक्ट करते हैं तो फोर्टी फाइव डेज़ में देना पड़ेगा। एडिशनल इंसेंटिव एज पर इसको जो है as a industrial unit treat किया गया है, तो जो इंडस्ट्रियल यूनिट की जो पॉलिसीज है वो भी Renewable Energy के Projects पर एप्लीकेबल होगी। प्रोजेक्ट अलॉटमेंट, अगर कोई ऐसा कुछ अगर होता है, जैसे मान लीजिए हम पार्क की बात करते हैं तो पार्क अगर गवर्नमेंट अलॉट कर रही है तो वो जो प्रोसेस है कैसे प्रोसेस होगा, तो जो क्रेडल है वहाँ पर Karnataka Renewable Energy Development Limited, जो वहाँ की जो Renewable Energy एजेंसी है Karnataka की, वो जो है आपके एप्लीकेशंस को प्रोसेस करेगी। और प्रोसेस करने के बाद जो फाइनल जो अप्रूवल है, जो State Level Allotment Committee S L A C बोलते हैं, उनको रिकमेंड करेगी। On the basis of recommendation of cradle जो है वो डिसीजन लेगा एस एल ए सी कि अप्रूवल देना है नहीं देना है। और ये तो अदर Projects के लिए हो गया। स्पेसिफिकली रूफटॉप के लिए बोला गया कि डिस्कॉम जो नोडल एजेंसी है, उसके पीछे एक लॉजिक ये है कि जो mnre की रूफटॉप स्कीम है, तो mnre की रूफटॉप स्कीम जो फेज टू है उसमें जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी स्टेट्स में बनाया गया है वो डिस्कॉम्स को बनाया गया है। तो बाय डिफ़ॉल्ट सारे स्टेट्स में जितने डिस्कॉम्स हैं वो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है रूफटॉप के, रूफटॉप को इम्प्लीमेंट करने के लिए। इसलिए इसमें जो डिस्कॉम है यहाँ पर, जिसको एस्कॉम्स बोलते हैं यहाँ पर Karnataka में, वो रूफ टॉप के लिए इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है। अदर गवर्नमेंट स्कीम, ये बोला गया है कि ऐसा नहीं है कि जो अदर गवर्नमेंट ऑफ India की जो भी स्कीम्स है, पॉलिसीज़ हैं, वो भी यहाँ पर इम्प्लीमेंट होंगी। एग्जाम्पल फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं सोलर पार्क स्कीम है, तो जो अभी Karnataka के जो 2000 मेगावाट की हम लोग बात करें तो वो गवर्नमेंट ऑफ India की जो सोलर पार्क स्कीम उसी स्कीम के अंतर्गत लगा है। रूफ टॉप स्कीम की अगर हम लोग बात करें, roof top scheme phase two, वो भी यहाँ पर अप्लीकेबल होगा। इसके अलावा और भी जो स्कीम्स है गवर्नमेंट ऑफ India की, मतलब गवर्नमेंट ऑफ India मेनली जो अगर हम लोग बात करें रिन्यूएबल एनर्जी की, तो एमओपी की स्कीम्स हो सकती है या mnre की स्कीम्स हो सकती है, जैसे कुसुम स्कीम हो गया और green Green Energy Corridor, GEC phase two, ये सारी स्कीम्स जो है ना, ये स्टेट्स स्कीम के अलावा जो गवर्नमेंट ऑफ India की जो स्कीम है वो भी अप्लीकेबल होंगी। Projects लगाते हैं तो क्लियरेंसेस की क्या ज़रूरत पड़ेगी, तो उसमें ये बोला गया कि जो भी क्लियरेंसेस लेनी पड़ेगी तो जो Projects लगाएगा उसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी, जो भी स्टेचुटरी जो क्लियरेंसेस चाहिए वो जो डेवलपर है, RE डेवलपर है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी। इसमें यह है कि जो वहाँ की जो एजेंसी है क्रेडल, वो आपको फैसिलिटेट करेगी डेवलपर को क्लियरेंसेस दिलाने में दिलाने में। और इसमें एक स्पेसिफिकली और भी बोला गया कि जो सोलर पैनल्स लगेंगे, जो गवर्नमेंट ऑफ India की जो एएलएम लिस्ट है, approved list of model manufacturers, basically क्या है कि इसमें एक डिटेल में अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा, तो जो एएलएम की लिस्ट है वहीं से आपको सोलर पैनल लगेंगे। और विंड की भी वही बात की कि जो विंड टर्बाइन जो लगेंगे तो wind turbine as per the revise list of model and manufacturers, ये दोनों लिस्ट है mnre जो है वो एक ड्यूल ड्यू प्रोसेस थ्रू पूरा प्रोसेस करने के बाद ही एक लिस्ट अपडेट करता है। तो ये प्रोजेक्ट वहीं से, मतलब ये अगर पैनल की बात करें तो सोलर पैनल वहाँ से लिए जाएंगे, जो विंड टर्बाइन लेंगे तो वहाँ से लिए जाएंगे। एनर्जी स्टोरेज को भी इसमें प्रमोट करने की बात की गई है कि जो प्रोजेक्ट है, जो RE प्रोजेक्ट है, वो विद एंड विदाउट, मतलब प्रोजेक्ट एनर्जी स्टोरेज के थ्रू भी डेवलप किया जा सकता है और विदाउट स्टोरेज भी किया जा सकता है। Metering and connectivity, metering connectivity हम सभी जानते हैं कि जो भी जो Projects अगर लगता है, अगर RE की हम लोग बात करें या सोलर और विंड की बात करें स्पेसिफिकली, तो जो प्रोजेक्ट जो यहाँ पर जो कनेक्टिविटी होती है, जो सब स्टेशन होता है वहाँ पर कनेक्ट किया जाता है और मीटरिंग वहीं पर होता है, तो मीटरिंग जो लगती है वहीं पर, इंटरफेसिंग पॉइंट जो वहीं पर होता है। और जो भी एप्लीकेबल जो ग्रिड कोड या जो भी स्टैंडर्ड हैं या जो भी रेगुलेशन है वो एप्लीकेबल होंगे। अब इसमें एडिशनल policy measures क्या क्या हैं फोकस market में, जो फोकस market जो बताया गया कि ग्यारह जो फोकस market है उस पर क्या एडिशनल policy मेजर हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो Green Energy Corridor, basically थोड़ा सा नाम से आप कंफ्यूज मत करिएगा। Green Energy Corridor का मतलब ये है कि जो भी रिन्यूएबल Energy Projects को जो ट्रांसमिशन या कनेक्टिविटी के लिए, जो पावर इवैक्यूएशन के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा, इसलिए उसको ग्रीन ग्रीन नाम दिया गया, तो Green Energy Corridor. तो GEC project is being implemented by the respective state transmission utility. जैसे कि अगर Karnataka की बात करें तो Karnataka में Karnataka Power Transmission Corporation Limited KPTCL है, वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। और मान लीजिए कहीं नई प्रोजेक्ट आता है तो वहाँ पर अगर ट्रांसमिशन नेटवर्क नया पड़ना पड़ेगा तो वो जो ट्रांसमिशन नेटवर्क बनेगा वो कॉम्पिटिटिव बिडिंग रूट के थ्रू बनाया जाएगा। और इसमें सपोर्ट क्या है तो Government of Karnataka will encourage private sector investment and public private partnership under this policy for developing renewable energy park.
Renewable energy park को डेवलप किया जाएगा। और रिन्यूएबल एनर्जी पार्क बेसिकली क्या होगा कि थोड़ा सा रिमोट लोकेशंस में होगा। जनरली वहाँ पर लैंड बहुत ज़्यादा, मान लीजिए अगर हम एग्जांपल लेते हैं वन थाउजेंड मेगावाट की, तो वन थाउजेंड मेगावाट के लिए कम से कम four thousand to five thousand acres land चाहिए, कंटिन्यूस लैंड चाहिए। तो ये कहीं ऐसा तो नहीं मिलेगा, तो काफ़ी रिमोट में मिलेगा। हो सकता है नियरेस्ट कोई सब स्टेशन ना हो, ट्रांसमिशन नेटवर्क ना हो, उस चीज़ को वहाँ पर वो सारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना पड़ेगा। तो जो नियरेस्ट सब स्टेशन तक कनेक्ट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो खैर से पार्क पार्क डेवलपर की होगी, लेकिन फिर वहाँ वहाँ से ट्रांसमिशन जो आगे फर्दर जो बनाना है वो ट्रांसमिशन अगर सी टी यू कनेक्टेड है या एस टी यू कनेक्टेड उस पर डिपेंड करता है। तो ये उसकी बात, the dedicated transmission line from RE generator to S T U station shall be constructed project. Generally her her project में होता है कि जो नियरेस्ट सब स्टेशन से कनेक्ट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है प्रोजेक्ट डेवलपर की होती है। अब हम बात करते हैं रिन्यूएबल एनर्जी पार्क्स को और उसके अंदर जो प्रोजेक्ट्स डेवलप किए जाएंगे उसके लिए क्या है। तो सबसे पहले बोला गया कि रिन्यूएबल एनर्जी पार्क को यहाँ पर प्रमोट किया जाएगा। और जैसा कि मैंने बताया कि जो अब तक का सबसे लार्जेस्ट पार्क है पावागढ़ 2000 मेगावाट का सिंगल लोकेशन सिंगल पार्क, और ये mnre की स्कीम में लगी है, तो इसलिए जो भी mnre की स्कीम होगी चाहे स्टेट स्कीम होगी सो भी इसमें अप्लीकेबल होगा। मिनिमम पार्क डेवलप करने के लिए साइज बोला गया कि 25 मेगावाट। पार्क का मतलब ये होता है कि कोई भी अगर प्रोजेक्ट लगाना है तो प्रोजेक्ट लगाने के लिए अगर हम सोलर की बात करें या विंड की भी बात करें तो दो मेजर रिक्वायरमेंट होती है, एक होती है लैंड और कनेक्टिविटी। तो प्रोजेक्ट लगाने के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है जिसमें कि मेनली लैंड और कनेक्टिविटी होता है वो पार्क डेवलप करके देता है। वहाँ पर कोई भी प्रोजेक्ट लगाना चाहता है तो प्लग एंड प्ले मॉडल में जाइए और सीधे सीधे प्रोजेक्ट लगाइए। तो ये बेसिकली पार्क का मॉडल है। तो कोई पार्क अगर डेवलप करना चाहता है तो स्टेट्स में कर सकता है, उसमें जो गवर्नमेंट है फैसिलिटेट करेगी। और पार्क की जो मिनिमम कैपेसिटी 25 मेगावाट रहेगी। पार्क डेवलप कौन कर सकता है तो ये सब पांच मोड दिए हुए हैं। स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसी कर सकती है, सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसी कर सकती है, या स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट की जो जो स्पेशल पर्पज व्हीकल है, जॉइंट वेंचर कंपनी जो भी बनेगा वो वो कर सकती है, प्राइवेट कर सकता है, या पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप कर सकते हैं। मतलब स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसी और जो प्राइवेट है आपस में जॉइंट वेंचर बनाकर भी कर सकते हैं। और पार्क के अंदर जो प्रोजेक्ट लगेंगे तो वो प्रोजेक्ट बेसिकली जो वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी आप तो डिस्कॉम को बेच सकते हैं, या इंटरमीडिएट एजेंसी। इंटरमीडिएट एजेंसी का मतलब ये है कि जैसे सेकी और एनटीपीसी आजकल टेंडर निकालते हैं तो वो इंटरमीडिएट एजेंसी है, मतलब वो डेवलपर सेलेक्ट करते हैं तो डेवलपर उनके साथ पीपीए साइन करता है, फर्दर ये किसी डिस्कॉम के साथ पीएसए साइन करते हैं, तो ये इंटरमीडिएट एजेंसी है। और ओपन एक्सेस, ओपन एक्सेस का मतलब ये है कि आप किसी कैप्टिव या थर्ड पार्टी को भी दे सकते हैं। तो ये बिल्कुल काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी है, कहीं रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि अगर स्टेट्स में पार्क लग रहा है पार्क के अंदर जो प्रोजेक्ट्स लगेंगे केवल Karnataka के लिए होगा नहीं और केवल डिस्कॉम के लिए होगा नहीं, बिल्कुल फ्लेक्सिबल है। अदर सपोर्ट्स में क्या है तो अदर सपोर्ट्स में ये है कि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के गाइडलाइंस को फॉलो किया जाएगा। आज की डेट में mnre की सोलर पार्क की स्कीम है, आर ई, आप उसका नाम चेंज कर दिया गया है शायद, रिन्यूएबल एनर्जी पार्क बोला जाता है, तो उस स्कीम के अंतर्गत अगर प्रोजेक्ट लगता है तो उस गाइडलाइंस को फॉलो किया जाएगा।
और park by private developer for open access project through the application process अगर करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन प्रोसेस के थ्रू कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बिडिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ओपन एक्सेस में क्या है कि आपको ये कस्टमर ढूंढ के लाए और उनके लिए प्रोजेक्ट लगाना चाहते हैं, तो आप अगर पार्क चाहते हैं तो आप पार्क के लिए Karnataka जो क्रेडल है वहाँ पर अप्लाई करिए कि मुझे पार्क डेवलप करना है, आप लैंड अरेंज करिए, वो आपको पार्क का स्टेटस देगा, वहाँ पर प्रोजेक्ट लगाइए और अपने ओपन एक्सेस कंज्यूमर जो है थर्ड पार्टी या जो भी कैप्टिव है उनको आप सप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं, ये तो पार्क की बात होगी, अब बात करते हैं प्रोजेक्ट्स की। तो प्रोजेक्ट्स के लिए क्या इसमें प्रमोशन स्कीम है, तो इसमें बहुत सारी कैटेगराइज कर रखा है प्रोजेक्ट्स के लिए। एक तो बोला है कि जो मेगावाट स्केल में जो प्रोजेक्ट लाएंगे मोर देन वन मेगावाट, जिसको बोला गया कि मिनिमम जिसमें बड़े प्रोजेक्ट्स का मतलब ये up to one megawatt basically that is the small scale projects या Rooftop Projects हो गया। Greater than one megawatt that is the big projects, megawatt scale के प्रोजेक्ट्स हो गए। तो इसमें दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया, इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट। मतलब अगर with in state power supply करना है that is the intra state, और आउटसाइड स्टेट अगर सप्लाई करना है तो इसको इंटर स्टेट बोलते हैं। उस टाइप के प्रोजेक्ट्स हो गए। जैसे कि आप इंटरमीडिएट एजेंसी की बात करें, जैसे सेकी है, एन टी पी सी है, बहुत किसी पार्क में प्रोजेक्ट्स के लिए टेंडर निकालती है, तो मे बी कि वो इंटर स्टेट प्रोजेक्ट्स हों, मतलब प्रोजेक्ट्स वहाँ पर लगे और सप्लाई किसी और डिस्कॉम को दिया जाए। Rooftop Solar Projects बोला गया है, मैं आगे इसमें थोड़ा सा आगे कवर किया। डिस्ट्रीब्यूशन जनरेशन, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि गवर्नमेंट का मेन थ्रस्ट ये रहता है कि डिस्ट्रीब्यूशन जनरेशन को प्रमोट किया जाए, सो that कि जो ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस है उसको कम किया सके और एक बड़े लार्ज एरिया में, बड़े लार्ज एरिया में बड़े लार्ज कंज्यूमर्स को कैटर किया जा सके। तो इसमें जो मेनली फोकस किया गया है वो एग्रीकल्चरल फीडर्स को फोकस किया गया है और उनको पंप्स को फोकस किया गया है। और हम सभी जानते हैं कि mnre की एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्कीम है पीएम कुसुम स्कीम, जिसमें तीन कंपोनेंट है, कंपोनेंट ए, कंपोनेंट बी, कंपोनेंट सी। तीनों जो कंपोनेंट है बेसिकली डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूटेड जनरेशन को प्रमोट करते हैं। तो इसी स्कीम की बात करें कि उस स्कीम का एडवांटेज लेंगे और हम डिस्ट्रीब्यूशन जनरेशन को प्रमोट करेंगे। Charging electric vehicle and battery swapping station, यही बोला है कि अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल को चार्ज करने के लिए जो चार्जिंग स्टेशन लगाए जाएंगे तो उन पर यह फोकस किया जाए कि जो, जो वो, अ, इलेक्ट्रिसिटी की जो रिक्वायरमेंट होगी वो रिन्यूएबल एनर्जी से मीट करें। और इसमें यह भी बोला गया है कि अगर आप, आपके पास अगर को लोकेटेड है, मतलब अगर आपके पास स्पेस है तो आप वहीं लगाइए, नहीं है तो आप ओपन एक्सेस के मतलब थर्ड लोकेशन पर लगा करके फिर वहाँ से आप पावर को व्हील करिए। तो ये भी, अ, जो भी चार्जेज होंगे, जो रेगुलेटर जो चार्जेज अप्लाई करेगा वो आपको देने पड़ेंगे। तो ये भी फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है। फ्लोटिंग सोलर के लिए बात किया गया है कि इसमें अभी कोई गाइडलाइंस नहीं है, लेकिन अभी इस, इस पॉलिसीज़ के बाद एक गाइडलाइंस, प्रॉपर गाइडलाइंस इशू किया जाएगा। और इसमें बोला कि जो वाटर बॉडी जो है वो एलोकेट किया जाएगा on the, uh, long term basis या रेंटल बेसिस, जो भी होगा, जो गाइडलाइंस में आएगा उस, उसको, उसको कंसीडर करते हुए वो जो चार्जेस देने होंगे चाहे जो भी प्रोसीजर होगा वो फॉलो करना पड़ेगा। हम Rooftop की बात कर रहे हैं। Rooftop में जो इसमें टारगेट रखा गया इस पॉलिसी में एक हज़ार मेगावाट का टारगेट रखा गया ग्रिड कनेक्टेड का। नोडल ऑर्गेनाइजेशन मतलब ये जो Rooftop स्कीम, जो Rooftop की बात की इसको इंप्लीमेंट कौन करेगा ऑन बिहाफ ऑफ गवर्नमेंट, तो इसमें डिस्कॉम्स को बनाया गया कि नोडल रहेंगे। और कैपिटल सब्सिडी, तो इसमें स्टेट की बिहाफ पर कोई भी एडिशनल कैपिटल सब्सिडी नहीं है। जो mnre की सब्सिडी है बेसिकली वही इसमें एप्लीकेबल होगी। और mnre की सब्सिडी आज की डेट में जो है up to three kilo watt, one two three kilo watt forty percent है ऑन बेंच मार्क कॉस्ट, और थ्री से दस किलो, तीन से दस किलो वाट का है ट्वेंटी परसेंट है। उसको अब रिवाइज करके जो है यूनिफाइड पोर्टल बना दिया और उसमें फिक्स कर दिया है आज की डेट में, आप देख सकते हैं। और नेट मीटरिंग, ग्रॉस मीटरिंग की बात की गई है, तो इसमें जो भी आप Rooftop Projects लगेगा तो नेट मीटरिंग भी अलाउड है और ग्रॉस मीटरिंग भी अलाउड है। पीयर टू पीयर ट्रेडिंग की बात की गई, प्रमोट करने की बात की गई, तो मैंने ऑलरेडी एक, एक बना रखा है छोटा सा वीडियो, आप देख सकते हैं मेरा। पीयर टू पीयर बेसिकली कुछ नहीं है, आप अगर जैसे आप Rooftop Solar Projects लगाते हैं और आपके पास एक्सेस जनरेशन है और आपके पास कोई नेबरर है, उसके पास Rooftop Projects नहीं है या नहीं लगा सकता है, वाइबिलिटी नहीं है, लेकिन वो चाहता है कि मैं भी सोलर market से ले सकूं, मैं भी अब सोलर कंज्यूम करूं, तो वो ट्रेडिंग कर सकता है। तो एक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जाएगा जिसमें कि जो Rooftop ओनर्स हैं जिनके पास सोलर जनरेशन है, वो उस पर ट्रेडिंग कर सकते हैं। आप अपने एक्सेस जनरेशन को किसी दूसरे को बेच सकते हैं, तो जिसको पीयर टू पीयर ट्रेडिंग की बात की गई है। क्या मॉडलिटीज होगी उसका डिटेल बाद में आएगा। ऑफ ग्रिड की बात की गई है, ऑफ ग्रिड सोलर Rooftop की बात की गई जिसमें with storage and without storage भी आप लगा सकते हैं। अब हम बात करते हैं सोलर के अलावा अदर Renewable Energy Projects की बात करें तो Wind Energy Projects को बोला गया कि आप जो नए Wind Energy Projects हैं उनको प्रमोट किया जाएगा। और जो इसमें भी सेम वही बात की गई है कि अगर आप ऐसा नहीं है कि जो पावर जो जनरेट होगी, इलेक्ट्रिसिटी जो जनरेट होगी वो केवल Karnataka के लिए होगी, आउटसाइड आप स्टेट्स भी लगा सकते हैं, तो इंटर स्टेट प्रोजेक्ट्स भी लग सकता है विंड में। और रीपावरिंग की बात की गई कि जो विंड प्रोजेक्ट्स दस साल से पुराने हैं उनको रीपावर किया जाएगा। उसका एक टेक्निकल रीजन भी है, जो पहले आप दस साल पहले आप विंड टर्बाइन देखेंगे तो उनकी कैपेसिटी जो थी, एफिशिएंसी थी, कम थी। आज की डेट में बड़े बड़े कैपेसिटी वाले आ रहे हैं, तो ये हो रहा है कि क्यों नहीं उस पर्टिकुलर, क्योंकि विंड जो स्टेट्स हैं, विंडी स्टेट्स हैं, ऐसा नहीं कि हर जगह सोलर की तरह लगाया जा सकता है। छः या सात स्टेट्स ही हैं जहाँ पर विंड प्रॉपर रहती है, तो एक उसको प्रॉपर सही तरीके से यूटिलाइज किया जा सके। अब नई टेक्नोलॉजी आ गई है, बड़े टर्बाइंस आ गए हैं, तो उसको लगा करके जो पुराने साइट्स हैं उससे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जा सके, तो इसलिए रीपावरिंग की पॉलिसी की बात की गई है इसमें। Solar-Wind Hybrid Projects की भी बात की गई है। Solar विंड, एक तो ये बोला गया कि ऐसा नहीं कि इसमें आप विद स्टोरेज लगाइए, ये दोनों ऑप्शन है। Solar-Wind Hybrid स्टोरेज में आप विंड और with and without storage project लगा सकते हैं। और MNRE, Ministry of New and Renewable Energy का विंड Solar हाइब्रिड पे पॉलिसी इशू हुआ था टू थाउजेंड एटीन में, उसको उसका अमेंडमेंट है, वो फॉलो किया जाएगा। और हाइब्रिडाइजेशन की बात की है मतलब आपके पास कहीं सोलर प्रोजेक्ट्स है और वहाँ पर विंड लग सकता है, तो आप वहाँ पर विंड लगा करके आप हाइब्रिड प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। या आपके पास पहले से कोई विंड प्रोजेक्ट्स हैं और वहाँ पर लैंड अवेलेबल है, सोलर आ सकता है, तो वहाँ पर सोलर लगा करके वहाँ पर आप कर सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि ये दूसरे के कॉम्प्लीमेंट में होते हैं, सोलर विंड जो होते हैं कॉम्प्लीमेंट में होते हैं। अगर कंबाइंड प्रोजेक्ट लग जाता है तो सी एफ ज़्यादा मिलने लगता है। ये रीज़न ये है कि दिन में सोलर तो रहता ही रहता है, विंड जो है मैक्सिमम जो विंडी टाइम जो होता है वो इवनिंग होता है या रात को होता है।
अब एनर्जी Solar Projects की बात की गई रिन्यूएबल एनर्जी का, उसका बताया ना कि काफ़ी एक रीजन है, हर स्टेट्स में जो है एनर्जी स्टोरेज को प्रमोट करने की बात की जा रही, की जा रही है। और मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने एक जस्ट अभी रिन्यूअल परचेज ऑब्लिगेशन और एनर्जी स्टोरेज ऑब्लिगेशन के लिए एक नोटिफाई किया गया, जिसमें मैंडेटरी किया गया कि सारे जितने भी स्टेट्स हैं, ऑब्लिगेटेड एंटिटीज हैं, वो स्टोरेज भी प्रमोट करेंगे और परसेंटेज भी डिफाइन किया गया उसमें। तो अगर हम बात करें स्टोरेज की तो रीजन यही है कि अब बहुत सारे जो पेनिट्रेशन हो रहा है सोलर और विंड का, ये इंटरमिटेंट है तो ग्रिड को डिस्टर्ब कर सकते हैं, तो एक स्टेबिलिटी लाने के लिए स्टोरेज की बात की गई है। तो एनर्जी स्टोरेज Projects की बात की गई है, energy storage as a services consider किया जाएगा। और जो एनर्जी स्टोरेज जो प्रोजेक्ट हो सकते हैं को लोकेटेड भी हो सकते हैं या नियर लोड सेंटर, मतलब अगर को लोकेटेड हो तो बेटर होगा, सीधे सीधे जहाँ पर रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोजेक्ट्स हैं वहीं पर सीधे सीधे अगर प्रोजेक्ट हो तो एक कंपेटिबिलिटी। लोड सेंटर ये है कि जहाँ पर अगर कंजम्पशन पैटर्न ज़्यादा है, जिस एरिया में ज़्यादा है, तो वहाँ पर अगर लगे तो और बेटर है कि सीधे सीधे वहाँ पर उनको डिस्चार्ज किया सके। मतलब इससे इसका एक बहुत सारे फैक्टर हैं, जैसे ट्रांसमिशन कंस्टेंट, अगर लोड सेंटर ज़्यादा है वहाँ पर ट्रांसमिशन कंस्टेंट है, डिस्ट्रीब्यूशन कंस्टेंट है, एक टाइम के बाद तो वहाँ पर जो है ये हेल्प कर सकता है। रेगुलेशन की बात की गई कि जो भी एज पर ओपन एक्सेस जो रेगुलेशन है वो चार्जेज इसमें लगेंगे। और जो एग्जिस्टिंग और न्यू एनर्जी Projects हैं, जो एग्जिस्टिंग वहाँ पे लगा सकते हैं, जो नए हैं उनके साथ भी लगा सकते हैं। Optimum utilization of existing transmission capacity by using retiring thermal power, जो अगर पुराने थर्मल पावर प्लांट हैं और उनकी लाइफ ख़त्म हो गई है या ख़त्म होने वाली है, तो वहाँ पर ऑलरेडी ट्रांसमिशन इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो वहाँ पर नए थर्मल प्लांट तो नहीं लग सकते हैं, तो वहाँ पर क्या लग सकता है, तो एनर्जी स्टोरेज का लगा करके, क्योंकि एनर्जी स्टोरेज से जो पावर इवैक्यूएट करना तो उसके लिए भी ट्रांसमिशन नेटवर्क चाहिए ही चाहिए इवैक्यूएशन के लिए। तो ये एक वैसे थर्मल प्लांट्स को भी हम क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। पंप्ड हाइड्रो स्टोरेज Projects को भी प्रमोट करने की बात की गई है। अब बायोमास प्रोजेक्ट है, बायोमास में काफ़ी डिटेल में नहीं बताऊंगा, एक जनरल सा टर्म है कि हाँ बायोमास प्रोजेक्ट्स को भी, को भी प्रमोट किया जाएगा। को जनरेशन Projects की बात की गई है, तो इसमें बोला गया कि allowed to use the power for captive, group captive और sale in power exchange या third party sale within और आउटसाइड स्टेट, सेम वही है, आप को जनरेशन Projects लगा करके डिस्कॉम को दे सकते हैं या ओपन एक्सेस में दे सकते हैं या आउटसाइड स्टेट भी दे सकते हैं। वेस्ट टू एनर्जी Projects की बात की गई है, वेस्ट टू एनर्जी Projects में ऑलरेडी रेगुलेशन है इसमें कि जो भी आप प्रोजेक्ट्स लगाएंगे, जो उसे टैरिफ जो भी जो डिटरमिन करेगा टैरिफ जो वहाँ का रिस्पेक्टिव रेगुलेटर है के ई आर सी, वो डिसाइड करेगा। मिनी और स्मॉल हाइड्रो Projects की बात की गई है, तो इसमें भी जो भी है, जो मिनी और स्मॉल हाइड्रो Projects के लिए बोला गया कि tariff based competitive bidding process के थ्रू ही जो है डिसाइड किया जाएगा। Allotment of Projects, तो Allotment of Projects में ये बोला गया कि जो प्रोसीजर जो अपनाया जाएगा, जो एप्लीकेशन आएगी Allotment of Projects, मैंने बताया कि जो वहाँ के जो एजेंसी है क्रेडल, वो जो है सारा प्रोसीजर अपना ही करेगा और ये जो प्रोसीजर है सारे RE Projects के लिए अप्लीकेबल होंगे। विंड और हाइब्रिड Projects है, जैसे कि मान लीजिए बताया गया ना कि सोलर ऑलरेडी है, वहाँ पर अगर विंड लगा सकते हैं, क्या वाइबिलिटी है, तो आप अप्लाई करेंगे। या विंड है वहाँ पर सोलर लगा सकते हैं, तो वहाँ पर कैसे कर सकते हैं। सोलर पार्क अगर प्राइवेट लगाना चाहता है तो उसके लिए जो भी प्रोसीजर है, तो वो Allotment का प्रोसीजर है, या फ्लोटिंग सोलर पार्क लगाना चाहते हैं तो आप अप्लाई करना पड़ेगा आपको। एनर्जी स्टोरेज Projects की बात की गई है मिनी और स्मॉल हाइड्रो के लिए, बायोमास के लिए, तो जो, जो भी प्रोजेक्ट्स आप लगाना चाहते हैं तो आपको अगर अप्लाई करना पड़ेगा।
Criteria for utilization of land to set up renewable energy projects, इसका पर्पज़ ये, मान लीजिए आप सोलर पार्क लगाना चाहते हैं या, या विंड पार्क लगाना चाहते हैं, रिन्यूएबल एनर्जी पार्क या प्रोजेक्ट सेटअप करना चाहते हैं, गवर्नमेंट के पास चाहते हैं कि अभी मुझे इतनी लैंड मिले, तो गवर्नमेंट लैंड कैसे डिफाइन करेगी? भाई आप ऐसा तो नहीं कि एक मेगावाट का प्रोजेक्ट के लिए बोले कि मुझे दस एकड़ चाहिए, तो उसने एक डिफाइन किया हुआ है कि अगर सोलर पीवी टेक्नोलॉजी अगर जाना चाहते हैं, सोलर पार्क लगाना चाहते हैं विद एंड विदाउट ट्रैकर, तो उसमें लिमिट की गई थ्री पॉइंट फाइव एकड़ पर मेगावाट आपको मिलेगा। और अगर विंड है तो आपको फोर एकड़ पर विंड टर्बाइन जनरेटर जो है वो मिलेगा। और रूफ टॉप में अगर लगाना चाहते हैं, बेसिकली स्पेसिफाई किया, ऐसा नहीं कि इसमें गवर्नमेंट अलॉट ही करेगी, तो hundred square feet पर किलो वाट भी किया तो स्टैंडर्ड है। तो ये लैंड एरिया की बात की गई कि इतना आपको टेक्नोलॉजी वाइज होगा। अब टाइमलाइंस बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइमलाइंस और आगे देखेंगे इसमें कुछ चार्जेस भी अप्लीकेबल हैं, तो पॉलिसीज में जो एक इंपॉर्टेंट है, तो टाइमलाइन ये है कि जो भी सोलर गवर्नमेंट अगर मान लीजिए सोलर पार्क आपको एलोकेट करती है या विंड पार्क एलोकेट करती है, तो ऐसा तो नहीं कि आप लाइफ टाइम के लिए आपको एलोकेट कर देगी, वो आपको विद इन टाइम पीरियड में आपको कंप्लीट भी करना पड़ेगा। तो Solar Energy Projects की जो बात की गई है, including floating solar, solar park with without, तो बोला कि दो साल के अंदर जो है आपको जो भी नोटिफाई, जो आपको जो अप्रूव किया जाएगा उसको दो साल के अंदर आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। और इन केस अगर डिले होता है तो मैक्सिमम जो टाइम पीरियड दिया गया है वो दो साल के लिए दिया गया है। विंड के लिए भी सेम ऐसे बात की गई, विंड प्रोजेक्ट या विंड पार्क की जो बात की दो साल के अंदर कंप्लीट करना पड़ेगा। और जो एक्सटेंशन मैक्सिमम दिया जा सकता है दो साल के लिए दिया जा सकता है। बायोमास को जनरेशन की भी सेम वैसे ही है, दो साल के अंदर आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। और जो एक्सटेंशन का टाइम है दो साल के लिए दिया गया है। एनर्जी स्टोरेज को बोला गया है कि एक साल में होगा। नॉन पी एच एस मतलब पंप हाइड्रो स्टोरेज जो है उसके जिसमें कि नॉन पी एच एस का मतलब कि बैटरी वाला आ सकता है इसमें, तो एक साल के अंदर कंप्लीट करना पड़ेगा। मैक्सिमम एक्सटेंशन आपको एक साल का मिल जाएगा। लेकिन अगर पंप हाइड्रो स्टोरेज है तो आपको चार साल के अंदर कंप्लीट करना पड़ेगा और दो साल का एक्सटेंशन मिल सकता है। मिनी और स्मॉल हाइड्रो है, तीन साल का टाइम दिया गया है और मैक्सिमम एक्सटेंशन आपको दो साल का मिल सकता है। अब इसमें चार्जेस की बात की गई, फ़ी और चार्जेस की, तो सबसे पहले बात की जो आप अगर जो भी डिस्कॉम को अगर पावर सप्लाई करना है तो डिस्कॉम को जो जनरली पावर सप्लाई जो होती है बिडिंग के थ्रू होती है, और बिडिंग में जो चार्जेज होते हैं ऑलरेडी डिफाइंड होते हैं, मतलब जो उसमें जो आर एफ एस डॉक्यूमेंट्स होता है उसमें ऑलरेडी डिफाइंड होते हैं। इसके अलावा अगर आप ओपन एक्सिस और बाहर के लिए प्रोजेक्ट्स लगाना चाहते हैं तो उस केस में क्या चार्जेज आपको देने पड़ेंगे गवर्नमेंट को, वो डिफाइंड है। तो अगर सोलर की बात करते हैं जिसमें कि फ्लोटिंग सोलर भी बात की गई है, तो अगर दस मेगावाट तक के प्रोजेक्ट हैं तो आपको एप्लीकेशन फ़ी जो है आपको पंद्रह हज़ार देने पड़ेंगे। और प्रोसेसिंग फ़ी जो है बेसिकली सोलर प्रोजेक्ट्स के लिए प्रोसेसिंग फ़ी सबका सेम है, टू लैक्स पर मेगावाट, लेकिन जो एप्लीकेशन फ़ी है वेरी कर जाता है प्रोजेक्ट वाइज। तो दस मेगावाट तक के लिए फिफ्टीन थाउजेंड पर मेगावाट है, इलेवन मेगावाट टू फिफ्टी मेगावाट के लिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, और मोर देन फिफ्टी मेगावाट के लिए है थर्टी फाइव थाउजेंड पर मेगावाट है, और एप्लीकेशन फीस दो लाख ही है। परफॉर्मेंस बैंक गारंटी आपको सबमिट करना पड़ता है five lakh per megawatt. Performance PBG basically क्या होता है कि आप सक्सेसफुली कंप्लीट कर लेते हैं विद इन टाइम लाइन, तो फिर आपको रिटर्न कर दिया जाता है, एक सेफ्टी के लिए रखा जाता है परफॉर्मेंस बैंक गारंटी, तो फाइव लाख पर मेगावाट है। नेटवर्थ कितना होना चाहिए, तो अगर thirty percent of the project cost है उतना होना चाहिए, और जो के ई आर सी डिटरमिन करेगा।
और टाइम एक्सटेंशन फ़ी अगर आप मान लीजिए विद इन टाइम लाइन आपने कंप्लीट कर दिया, लेकिन तो फिर कोई चार्जेज नहीं लगेगा। लेकिन आप जिसमें बोला गया अभी जैसे जस्ट टाइम लाइन की मैंने बात की, अगर आप टाइम एक्सटेंशन चाहते हैं तो उस केस में आपको चार्जेस क्या देने पड़ेंगे? तो चार्जेज इसमें आपको one lakh per megawatt per year है आपको। और ट्रांसफ़र फ़ी कितना होगा आगे जितने बताएँगे, ट्रांसफ़र फ़ी एक लाख पचास हज़ार पर मेगावाट है। तो ये आपके चार्जेज हैं सोलर के लिए। विंड के लिए भी सेम है, आप देख सकते हैं विंड में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस है ही नहीं, सेम चार्जेज हैं। और विंड Solar Hybrid की जो बात की गई है, विंड Solar Hybrid के भी सेम चार्जेज हैं, जो कि सोलर और विंड, Solar Wind का है। और Renewable Energy Park का जो है इसमें थोड़े से डिफरेंस है। जो पार्क की जो कैपेसिटी 25 से अगर 50 मेगावाट है तो इसमें पच्चीस हज़ार आपको देना पड़ेगा एप्लीकेशन फ़ी, और इक्यावन मेगावाट से 200 मेगावाट है उसमें थर्टी फाइव थाउजेंड देना पड़ेगा। प्रोसेसिंग फ़ी सेम है, आपको दो लाख है। बैंक गारंटी आपको परफॉर्मेंस बैंक गारंटी सेम है। प्रोजेक्ट कॉस्ट का आपका जो भी नेटवर्थ होना चाहिए मिनिमम उतना होना चाहिए, जो भी डीपीआर के हिसाब से डिसाइड होगा, और सब चार्जेस सेम है। आ, वही अगर 200 मेगावाट से बड़े पार्क आपको करने हैं तो आपको एप्लीकेशन फ़ी पचास हज़ार है और सब चार्जेस सेम है आपको। एनर्जी स्टोरेज के लिए देखिए 10 मेगावाट तक के लिए भी इसमें आपको पंद्रह हज़ार देना पड़ेगा एप्लीकेशन फ़ी। ग्यारह मेगावाट से पचास मेगावाट के लिए पच्चीस हज़ार। तो ये सारे चार्जेस सेम है आपको, प्रोसेसिंग फ़ी भी सेम है, परफॉर्मेंस बैंक गारंटी भी सेम है, ये भी सेम है। मिनी और स्मॉल हाइड्रो के लिए इसमें दो कैटेगरी बनाई गई है, दस मेगावाट, दस मेगावाट से ग्यारह मेगावाट से पच्चीस मेगावाट, तो सेम आपका भी इसमें सेम है, हाँ, कहीं भी डिफरेंस नहीं है। बायोमास में भी आपका सेम है और को जनरेशन में भी सेम है और वेस्ट टू एनर्जी में भी सेम है। अब रूफ टॉप की बात करते हैं तो रूफ टॉप में अगर बोला गया कि एक से पाँच किलो वाट तक के प्रोजेक्ट है तो पाँच सौ रुपये पर प्रोजेक्ट लगेगा और प्रोसेसिंग फ़ी जो है आपका वन थाउजेंड पर प्रोजेक्ट लगेगा। अगर पाँच से पचास किलो वाट के प्रोजेक्ट हैं तो हज़ार रुपये पर प्रोजेक्ट लगेगा और आपको प्रोसेसिंग फ़ी दो हज़ार पर प्रोजेक्ट लगेगा। अगर पचास किलो वाट से एक मेगावाट मतलब वन थाउजेंड किलो वाट तक के सिस्टम है तो आपको दो हज़ार पर प्रोजेक्ट लगेगा और आपको पाँच हज़ार पर प्रोजेक्ट लगेगा। Rooftop प्रोजेक्ट अगर एक मेगावाट से ज़्यादा है, मतलब हो सकता है मे बी, तो उसमें पाँच हज़ार पर प्रोजेक्ट है और टेन थाउजेंड पर प्रोजेक्ट है। ट्रांसफ़र फ़ी जो बात कर रहा था कि ट्रांसफ़र फ़ी में जो स्टार बनाया था, तो transfer fees applicable if company identification number issued by registrar of company are different. In case C I N is same, the application charges shall be as per the government order number dated 2009 and government order number dated it's reversion. तो for rooftop project application fee shall be paid to the discom distribution licensee. ये लगभग लगभग आप जो भी चार्जेज हैं, आप मैं फिर बता दूं, चार्जेज जो हैं बेसिकली लगभग लगभग सेम है। Solar, wind, wind solar, renewable energy parks, storage और भी जो अदर टेक्नोलॉजी के पार्क हैं, तो एप्लीकेशन फ़ी जो है और application processing, performance bank guarantee, network, time extension, transfer भी अप्रॉक्सीमेटली सबके सेम है। अब हम बात करते हैं जो पहले बताया था कि जो अगर जो नॉमिनेशन बेसिस पे या अगर प्रोसेस करना है, जो फाइनल जो अप्रूविंग अथॉरिटी है, तो वहाँ पर जो फाइनल अप्रूविंग अथॉरिटी है वहाँ पर State Level Allotment Committee है, जो कि जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी या सेक्रेटरी जो वहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी के जो हेड हैं वो चेयरमैन हैं, और जो अदर्स मेंबर हैं जिसमें कि आप रेवेन्यू डिपार्टमेंट है और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मेंबर हैं, वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट मेंबर हैं। रीजन ये कि अगर फ्लोटिंग सोलर पार्क करना है तो, और जो Karnataka क्रेडल के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं वो मेंबर हैं, चीफ कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट वो मेंबर हैं, director technical Karnataka power corporation member, director transmission member और additional secretary, joint secretary, deputy secretary to government of energy that is the convener. तो ये State Level Committee है जो कि क्रेडल के रिकमेंडेशन पर ये डिसीजन लेगी। तो होप दोस्तों थोड़ा सा ये मेरा वीडियो जो है लॉन्ग बन गया और इसका पर्पज़ यही रहता है कि लॉन्ग बनाने के मैं सारे पॉइंट्स को कवर कर सकूं और आपको मैं प्रॉपरली डिटेल में समझा सकूं। तो अगर आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। फिर आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, जय हिंद।